Hello viewer, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज का वीडियो होने वाला है कुकिंग वीडियो। तो आज हम बनाने वाले हैं paneermasala recipe, जो कि बहुत इजी प्रोसेस है, जो और घर का इन सामान से बनाएंगे, घर में जो जो अवेलेबल रहता है तो उसी से बनाएंगे। तो ज़्यादा देर नहीं करके वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। और हाँ, मेरे चैनल पर जो लोग नए आए हो, मेरे को पहली बार देख रहे हो, चैनल को जाकर सब्सक्राइब करो और साथ में जो बेल का आइकन उसे दबा के ऑल कर दो, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो डालूँ आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं।
तो paneermasala बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया है अमूल का paneer fresh power of protein, जो कि है 200 ग्राम का पैकेट। ये आप देख सकते हैं आप लोग। और इसका जो प्राइस है वो आप है 73 रुपीज़। टोटल हम 400 ग्राम का Paneer के साथ बनाने वाले हैं paneermasala. तो इसके बाद आप लोग देख सकते हैं मैंने Paneer को स्क्वायर शेप में काट लिया है। ये देखिए, कुछ इतना छोटा करके स्क्वायर शेप में काट लिया है। तो इसके बाद क्या करना है आप लोगों को बताते हैं। तो अभी हम मैरिनेशन करेंगे। मैरिनेशन के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर नमक ले लिया है, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी ले लिया है। तो अभी तीनों का ऐड कर देंगे। सबसे पहले नमक डाल देंगे, उसके बाद हम लोग डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, पूरा डाल देना है। उसके बाद हम लोग डालेंगे हल्दी पाउडर। और ये सब मैरिनेशन करने के बाद आप लोग को आधा घंटा मिक्स करके रख देना है। उसके बाद हम फ्राई करेंगे इसको। तो आप लोग देख सकते हैं मैरिनेशन होने के बाद Paneer का लुक ऐसा आता है। इसको हम आधा घंटा के लिए रख देंगे, फिर फ्राई करेंगे। तब तक के लिए हम लोग इंग्रेडिएंट की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 2 चम्मच पॉपी सीड ले लिया है और 15 से 20 काजू ले लिया है। इन दोनों को मिक्सर ग्राइंडर में मिक्स कर देना है अच्छी तरह से। फिर मैंने यहाँ पर 1 चम्मच अदरक लिया है, 2 चम्मच कसूरी मेथी ले लिया है, 1 चम्मच जीरा लिया है, 3 से 4 बड़ा प्याज मैंने काट लिया है अच्छी तरह से। फिर कुछ खड़े मसाले ले लिया है, लौंग, इलायची, दालचीनी और घी लगेगा। फिर उसके बाद ये लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच, ये है हल्दी 1 चम्मच, ये 2 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ पर मैंने तेज पत्ता, सूखी लाल मिर्च और हरी लाल मिर्च ले लिया है। आप अपने हिसाब से ले लेना जब जितना तीखा खाते हैं। यहाँ पर मैंने काली मिर्च लिया है। यहाँ पर 1 चम्मच धनिया पाउडर और 2 से 3 मीडियम साइज का प्याज का पेस्ट बना लिया है। ये है धनिया पाउडर और ये है लहसुन का पेस्ट। और यहाँ पर आप लोगों को नमक लगेगा स्वाद के अनुसार। ये सारा चीज़ मैं नीचे लिख के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप लोगों को पढ़ने में सुविधा हो। तो इसके बाद क्या करना है आप लोगों को दिखाते हैं। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर देना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कुछ इतना तेल ले लिया है, थोड़ा सरसों का तेल है और थोड़ा सा घी है। इन दोनों को अच्छे से हीट कर लेना है। और इसके बाद हम लोग इसमें Paneer ऐड कर देंगे। तो सारा जो Paneer है हम लोग को ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। हाँ, तो सब कुछ ऐड कर दिया, अभी फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह। फ्राई इसलिए करेंगे क्योंकि जब हम मसाला बनाएंगे paneermasala, तब टूटे ना Paneer, इसलिए फ्राई कर लेना है अच्छी तरह आप लोगों को।
तो देखिए मेरा paneerfry होकर तैयार हो गया है। फ्राई होने के बाद Paneer का लुक कुछ ऐसा आता है। तो अभी हम अपना मेन रेसिपी बनाने की तरफ चलते हैं, paneermasala. तो सबसे पहले उसी सेम कढ़ाई में जिसमें paneerfry किए थे 2 टेबलस्पून घी ऐड कर देना है आप लोगों को। घी ऐड करने के बाद अच्छी तरह मेल्ट कर लेना है घी को। उसके बाद क्या डालना है आप लोगों को दिखाते हैं, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो घी गर्म हो गया है एकदम। उसके सबसे पहले अभी हम लोग डाल देंगे जीरा। इसको फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह। ये सब मीडियम फ्लेम में करना है आप लोगों को। उसके बाद मैंने यहाँ पर 2 तेज पत्ता लिया था, वो डाल देना है आप लोगों को, तेज पत्ता। इसे भी थोड़ा फ्राई कर लेना अच्छी तरह से। उसके बाद 2 सूखी लाल मिर्च ऐड कर देना है, इसे भी थोड़ा अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। उसके बाद हम लोग का जो खड़े मसाले थे जैसे लौंग, इलायची और दालचीनी, वो तीनों को ऐड कर देना है। इसके बाद स्मेल आने तक अच्छी तरह इसको फ्राई कर लेना है। तो हम लोग का फ्राई हो गया। अभी हम लोग का जो प्याज था वो ऐड कर देंगे। प्याज को यहाँ ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है, जब तक तेल ना छोड़े प्याज से तब तक आप लोग को फ्राई कर लेना है। तो इसके बाद क्या करना है आप लोगों को दिखाते हैं। तो अभी आप लोग देख सकते हैं प्याज ब्राउन कलर का हो गया है और ऑयल भी छोड़ रहा है। तो इसके बाद हम लोग क्या डालेंगे, अदरक का पेस्ट डाल देना है। उसके बाद हम लोग डालेंगे लहसुन का पेस्ट। दोनों पेस्ट डालने के बाद इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। ये सब मैं कर रहा हूँ एकदम मीडियम से लो फ्लेम में, हाई फ्लेम में नहीं करना है आप लोगों को। अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसके बाद हल्दी पाउडर डाल देना है आप लोगों को। ये मैं डाल दिया हल्दी पाउडर। फिर अभी सारा मसाला एक एक डाल देना है। ये है कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, ये भी डाल दिया है। फिर मैं यहाँ पर डालूंगा धनिया पाउडर, धनिया पाउडर डाल दिया। इस स्टेप में आपको सारा मसाला ऐड कर देना है। इसके बाद काली मिर्च का पाउडर डाल दिया मैंने। यहाँ पर फ्लेम मैंने लो ही रखा है। फिर उसके बाद जीरा डाल दिया है, जीरा पाउडर। तो सारा मसाला मैं यहाँ पर डाल दिया। अभी इसको सारा मसाला को अभी एक साथ आप लोग को अच्छी तरह फ्राई कर लेना है। उसके बाद फ्राई करने के बाद थोड़ा पानी डाल देना है और इसके बाद भून लेना है जब तक कि तेल नहीं लीक निकले। तो ऐसे ऐसे करके भून लेना है। तो इसके बाद क्या करना है आप लोग को बताते हैं। तो देखिए सारा मसाला अच्छी तरह मिक्स हो गया है और तेल भी ऊपर आने लगा है। आप लोग टेक्सचर देख लीजिए। तो इसके बाद अभी क्या करेंगे, हम लोग का जो टमाटो प्यूरी था वो ऐड कर देंगे। पूरा टमाटो प्यूरी ऐड कर देंगे। उसके बाद अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। तब तक मिक्स करना है जब तक टमाटो प्यूरी से तेल नहीं छोड़े।
तो देखिए हम लोग का टमाटो प्यूरी अच्छी तरह मिक्स हो गया है। थोड़ा पानी भी ऐड किया था तो एकदम थोड़ा थोड़ा ऑयल निकल रहा है। अच्छी तरह भून लिया था इसको। और इसके बाद हम लोग ऐड कर देंगे काजू और पॉपी सीड जो खसखस होता है उसको हम ऐड कर देंगे पूरा। और इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स कर लेना है आप लोगों को। वही सेम प्रोसेस, जब तक तेल नहीं छोड़े इससे भी उसको भी अच्छी तरह आप लोगों को मिक्स कर लेना है।
হাত পা থাকবে না আবার ওখানে।
तो इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद क्या करना है आप लोगों को बताते हैं। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि मेरा ऑयल तेल सेपरेट हो गया है। तो इसके बाद हरी मिर्च दे देना है। आप अपने हिसाब से हरी मिर्च दे देना, जितना तीखा खाते हैं आप उसके हिसाब से। तो अभी इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। इसके बाद जो हम लोग का फ्राइड Paneer था वो हम लोग ऐड कर देंगे सारा इसमें। देखिए Paneer ऐड कर दिए हम लोग। तो Paneer ऐड करने के बाद Paneer को आप अच्छी तरह एकदम सब्जी के साथ जो मसाला है उसके साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। धीरे धीरे करके मिक्स करना है ताकि Paneer टूटे ना। तो हम लोग Paneer अच्छी तरह मिक्स होके आप लोग देख सकते हैं। तो अभी हम पानी ऐड कर देंगे। ये इसमें ये थोड़ा Paneer का पानी था और जो काजू और पॉपी सीड जो मिक्सर में बनाया था उसको भी धो के ये वाला पानी निकला है, तो वो वाला पानी ऐड कर दिया अच्छी तरह से। और कुछ इतना ही पानी आप लोग ऐड करना है। और पानी ऐड करना है आप लोग को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। हाई फ्लेम में थोड़ा बॉईल कर लेना है आप लोगों को 3 से 4 मिनट तक। तो इसके बाद क्या करना है आप लोगों को दिखाते हैं।
10 मिनट बॉईल कर लेना आप।
तो 3 से 4 मिनट बॉईल करने के बाद Paneer का लुक कुछ ऐसा आता है, आप लोग देख सकते हैं। तो अभी इसे क्या करना है, हम लोगों को कवर कर देना है। कवर करके 10 से 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम में थोड़ा बॉईल कर लेना है। उसके बाद Paneer हम लोग का तैयार हो जाएगा। तो अभी हम लोग का हो गया है 10 से 15 मिनट। तो अभी ढकना उठाएंगे, ढक्कन। तो वो देखिए आप लोग Paneer का टेक्सचर, कलर एकदम अच्छा लग रहा है। आप लोग कमेंट करके बताओ कैसा लग रहा है। तो इसे थोड़ा अभी मिक्स कर देंगे, जो नीचे लग गया है उसको थोड़ा हटा देंगे।
কেন
तो उसके बाद क्या डालना है आप लोग को दिखाते हैं।
ওটা আসবে না তোর ভাই?
तो अभी जो हम लोग का कसूरी मेथी था वो अभी हाथ से क्रश करके आप लोगों को डाल देना है। तो देखिए ऐसे करके आपको डेकोरेट करना है। गैस के फ्लेम मैंने यहाँ पर लो में रखा है, एकदम ऐसे ऊपर करके डेकोरेट कर देना है। तो एक गैस बंद करने के बाद आप लोग यहाँ पर क्रीम भी डाल सकते हैं। तो अभी क्रीम नहीं है मेरे पास तो क्रीम नहीं डालते हैं। अगर आप लोग पास क्रीम होगा तो ऊपर से आप क्रीम भी डाल सकते हैं गैस बंद करने के बाद वो, ताकि इसका डेकोरेशन और भी अच्छा लगे।
কি বলবো রে, কি বলবো রে?
तो देखिए हम लोग का paneermasala बन के तैयार हो गया है। तो अभी क्या करेंगे, गैस ऑफ कर देना है। गैस ऑफ करने के बाद ढक कर आधा घंटा रख देना है। उसके बाद गर्मा गर्म रोटी और चावल के साथ परोसिए।
तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल में नए आए चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर करो और कमेंट करो। तो ठीक है, चलिए भाई अगले वीडियो में मिलते हैं।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.